नमस्ते दोस्तों, आज मार्केट में एक नई फ्रॉड हो रही है जो कि फ़िलहाल में बिहार में देखे जा रहे हैं। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक वेबसाइट के बारे में हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कुछ महत्वपूर्ण बातों को। इस वेबसाइट से ना तो सोचे समझे और ना उसके बारे में जाने हुए, सिर्फ लोगों के कहे सुने पे आके उस वेबसाइट से जुड़ रहे हैं पैसे देकर। तो हम इन्हीं बातों पे गौर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हम जिस वेबसाइट की बात कर रहे हैं वो वेबसाइट है tallwinlife.com। एक नेटवर्किंग की तरह काम करती है। मैंने इस पर जब रिसर्च किया और यह पता लगाने की कोशिश की कि आखिर इस वेबसाइट का ओनर कौन है, तो हमें कुछ मालूम नहीं चला, क्योंकि वो सिक्योरिटी की वजह से वो नहीं हम जान पाए। दोस्तों, इस वेबसाइट का एनालिसिस किया, उस वेबसाइट में ना तो कॉन्टैक्ट नंबर है और ना ही कंपनी के कोई लीगल डॉक्यूमेंट शो हो रहे हैं। जो लोग इस कंपनी से पहले जुड़ चुके हैं, यानी इस वेबसाइट से, वे लोग कहते हैं कि यह एक अमेरिकन यानी कि विदेशी वेबसाइट है, विदेशी कंपनी है। हम इस कंपनी या वेबसाइट बोलिए, हम इस कंपनी का कांटेक्ट नंबर और कोई अन्य जानकारियाँ की खोजबीन की, लेकिन हमें कोई जानकारी नहीं मिली। फिर मैंने सोचा शायद लॉगिन करने के बाद शायद मेंबर पैनल में कुछ जानकारी दी होगी, तो मैंने एक दोस्त की आईडी से लॉगिन किया, लेकिन मैं हैरान हो था कि मेंबर होम में भी कोई कांटेक्ट नंबर डिटेल्स नहीं मिली और कोई कंपनी की कोई जानकारी नहीं मिली कि यह कंपनी कहाँ की है, क्या इसका डिटेल्स है, यानी कि कोई रजिस्ट्रेशन, कोई जानकारी नहीं मिली, कोई लीगल डॉक्यूमेंट नहीं। सिर्फ और सिर्फ एक कांटेक्ट फॉर्म था जो कि डेटाबेस से कनेक्टेड था और यह एक एडमिन के द्वारा मैनेज किया जा रहा है। आगे हम आपको बताएंगे कि लोग आखिर क्यों इस पर भरोसा कर रहे हैं और जब कोई उन्हें समझा रहा है तो उनकी बातों को सुनना भी नहीं चाहते हैं। दोस्तों, मैं एक वेब डेवलपर भी हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि देखते हैं कि यह वेबसाइट किसका है और उसका कॉन्टैक्ट नंबर जानने की मतलब कोशिश की, लेकिन हमें कुछ हाथ नहीं लगा क्योंकि सारी डिटेल्स को हाइड की गई थी, क्योंकि होस्टिंग पार्टनर अपने क्लाइंट को यह ऑप्शन देते हैं कि वे अपनी जानकारियों को गुप्त रख सकते हैं, जिसका अलग चार्ज वो कंपनी लेती है।
दोस्तों, एक और बात मुझे थोड़ा अजीब लगा। एक डेवलपर होने के नाते मैं इस वेबसाइट की स्ट्रक्चर को मतलब कि स्ट्रक्चर से मैं खुश ही नहीं था, क्योंकि एक सच में कोई अच्छी कंपनी होती इस त, तो इस तरह के विक्रय विक्रय की तरह वेबसाइट नहीं बनाती, क्योंकि यह बात पैसों की है, क्योंकि यहाँ पैसों की लेन देन हो रही है। अगर ये सच में एक अच्छी मतलब कि भरोसे लायक वेबसाइट होती या फिर कोई कंपनी होती जो कि रजिस्टर्ड होती, तो इसकी वेबसाइट का स्ट्रक्चर कुछ अलग ही लग दिखता है, क्योंकि मैंने बहुत सारे वेबसाइटों को एनालाइज किया है। दोस्तों, मैंने इस वेबसाइट के से जुड़े एक मेंबर से एक सवाल पूछा कि ये कंपनी पैसे कैसे कमाती है, यह लोगों को इतना पैसे कैसे देती है? तो उनका कोई जवाब नहीं था। फिर मैंने उन्हें एक एग्जाम्पल से समझाया कि आप मान जाइए ए नाम की कोई कंपनी है जिसमें मेंबरशिप पाने के लिए थर्टी डॉलर लगते हैं। अब बी नाम की व्यक्ति थर्टी डॉलर दे के उस कंपनी की मेंबरशिप लेते हैं, यानी उस कंपनी से ज्वाइन करते हैं एक कंपनी से। और मान जाइए एक कंपनी के वॉलेट में यानी अकाउंट में ज़ीरो रुपये है, यानी ज़ीरो डॉलर। अब बी को पैसे कमाने हैं और पैसे कमाने के लिए उन्हें लोगों को ज्वाइन कराना पड़ेगा। तो माना कि बी, सी और डी व्यक्ति को दो लोगों को ज्वाइन कराता है इस कंपनी में, तो सी और डी को भी थर्टी डॉलर देने पड़ेंगे क्योंकि वो इस कंपनी के मेंबर बन रहे हैं, यानी कि इस कंपनी से जुड़ रहे हैं। तो कंपनी जब बी जुड़े थे कंपनी से तो उनका थर्टी डॉलर लगा, तो यानी कि कंपनी के अकाउंट में थर्टी डॉलर हो गए। और जब सी और डी जोड़े तो दोनों को मिला के यानी सिक्सटी डॉलर कंपनी के अकाउंट में जुड़े, यानी कि अभी कंपनी के अकाउंट में नाइन्टी डॉलर हो गए। और चूँकि कंपनी के हिसाब से बी को जो कि दो लोगों को जो उस कंपनी से जुड़वाया है, तो यानी कि बी को जो कमीशन मिलेंगे वो है सिक्सटी डॉलर। मानते हैं कि कंपनी के हिसाब से जो तय है कि एक व्यक्ति को जोड़ने पे सिक्सटीन डॉलर मिलेंगे।
तो अब बी को दो लोगों को जुड़ाया, यानी कि थर्टी टू डॉलर मिले, यानी कंपनी के पास अभी फिफ्टी एट डॉलर है। यहाँ गौर कीजिए, कंपनी को बिना किसी मेहनत के, बिना किसी खर्च के उसके वैलेट में फिफ्टी एट डॉलर आ गए। अब यही सी और डी भी और व्यक्तियों को जुड़वाते हैं तो इसी तरह से कंपनी के वैलेट में पैसे आते रहेंगे। और क्योंकि जिस दिन यह कंपनी बंद हुई उस दिन बहुत सारे लोगों की पैसा फंसे होंगे। तो दोस्तों प्लीज़ ऐसी गलती ना करें और ना किसी को करने दें। हम आपसे यह नहीं कह रहे हैं कि tallwinlife फ्रॉड है या नहीं, आप इसे ज्वाइन करेंगे या नहीं, बस हम आपसे यही चाहते हैं कि कृपया सावधानी से कोई भी निर्णय लें और किसी का बुरा ना करें। क्या पता आप जिससे ज्वाइन कराएं उसके ज्वाइन होते ही कंपनी लापता हो जाए, यानी बंद हो जाए, तब तो आप गए, क्योंकि आप उस व्यक्ति को भरोसा दिला के उस कंपनी से ज्वाइन कराते हैं। अब कंपनी जब बंद हो गई तो फिर अब आपका तो वट लग गया। अब आपका को वो बैंक स्टेटमेंट, प्रूफ, वीडियो किसी काम का नहीं है, जो कि आप पहले लोगों को दिखा दिखा के उन्हें ज्वाइन कराते थे। लेकिन यहाँ तो आप विदेशी अनजान, जिसका कोई ठिकाना है ना है, जिसका कोई मालिक का अता पता ना है, जिसका कोई कांटेक्ट नंबर नहीं है, उस वेबसाइट, उस कंपनी में पैसा लगाएंगे, उस कंपनी से जुड़ेंगे और लोगों को जुड़वाएंगे। मुझे नहीं लगता कि आप इस विदेशी अनजान, जिसका कोई ठिकाना नहीं है, जिसका कोई एक्चुअल एड्रेस नहीं है, ना तो कोई लीगल डॉक्यूमेंट वेबसाइट पर मौजूद है और ना ही कांटेक्ट नंबर है ताकि कोई प्रॉब्लम होने पर आप उसे बात कर सकें। सिर्फ और सिर्फ एक कांटेक्ट फॉर्म है जिसकी, जिसको कभी भी वो हटा सकता है, कभी भी आपकी मैसेज को डिलीट कर सकता है, क्योंकि सारा कंट्रोल उस एडमिन के पास है। तो आप नहीं चाहेंगे कि ऐसा हो। खैर, हमारा काम था आपको समझाना, बताना और फ्रॉड होने से बचाना। धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और आपका कोई सवाल हो तो हमें कमेंट भी करें। धन्यवाद।